पूरे देश में यूतो परधान मंतरी के जनम दीन को धूम धाम से लोगों ने मनाया लकिन हम पहुँच चुके हैं दादरा नगर हवेली खानवेल में डिस्टिक पंचाय दादरा नगर हवेली प्राइमरी इंगलिस मीडियम इस्कूल खानवेल आपको बता दें यहाँ पर भारती जनता पाटी दादरा नगर हवेली प्रदेश अध्यक्ष हस्मुक भंडारी के संग लगभग 12-13 जो नेता हैं जो बरिष्ट जो कारिकरता थे नेता थे भारती जनता पाटी के वो सभी वहाँ पर मौजूद रहे और वहाँ पर सारह ग्यारा सो के उपर बच्चे है इसकूल में पढ़ते हैं उन सभी बच्चों के संग भारती जनता पाटी के नेताओं ने परधान मंत्री के 79 जनमदीन को यादगार के रूप में मनाया है यहाँ पर सारह 1100 से उपर बच्चों के साथ यहाँ पर जनमदीन तो मनाया गया ही लेकिन उन्हें तीथी भोजन द उक्त हो हमारा परदेश इस तरह से यहाँ पर देख सकते हैं शामने शभी नेता करे हैं और तीथी भोजन जब बच्चों को परोशा गया उससे पहले शभी बच्चे जो गायत्री मंत्र हैं उसका उचारण करते हैं उसके बाद सुरुवात होता है तीथी भोजन का और हम बात करें अगर इसकूल के परदाना ध्यापका की इससे पहले भी आप कवरेज मेरे चैनल के माधियम से देख चुके होंगे लेकिन अब मैं बताने जा रहा हूं मनीशा पवार जो परदाना ध्यापक हैं इसकूल की उनका भी बहुत बड़ा सयोग रहा है ऐसा बात करने प परदेश अध्यक्ष का इंटर्व्यू सुनते हैं सेयर और सब्सक्राइब इस चैनल को जरूर करिएगा पूरा कवरेज जरूर देखिए लोगों को सेयर जरूर करिएगा आईए देखते हैं पूरा कवरेज मेरे हमारे देश के प्रदानमंत्री मान्य अस्री नरंद्र भा हूं मोदी जी का जो कार्य है वो देश को विश्व गुरु बनाना तरप जा रहा है और भरती जन्ता पार्टी का एक यूग था जिसको आप आज कहां से कहां पहुंचा लिया हमारे मान्य श्री नरंद्र भाई मोदी जी का और मोदी जी ऐसे वेक्तित्व है जिन्होंने द देश को आगे बराने के लिए बहुत सावा परिश्रम किया ऐसे हमारे देश प्रदान मंद्री मान्य श्री मोदी जी का आज चन्म दिन है इसी एवसर पे पूरे देश में भरती जन्ता पार्टी द्वारा कर्यकरम हो रहा है अलग-अलग तरीके से हो रहा है सब जगे दाधरा नगरवली प्रदेश में भी हमारे यहाँ साथ दिन का जो कर्यकरम रखा गया है चवुदा से बीस तारीक तक का उन्हों उसी संदर में हमारे यहां भी अलग-अलग जगे कार्यकरम हो रहा है बरती जन्ता पार्टी द्वारा आज 17 तरीको पार्टी द्वारा हमार यहां से ट्राइवल एरिया खानवेल में एक कार्यक्रम रखा गया था प्रिती भोजन वो खानवेल लाग गवर्मेंट स्कूल मेडियम इंगली स्कूल है वहाँ पे 1100 बच्चे लोग वहाँ पे रहते हैं उसके लिए हमने प्रिती भोजन का आयवन किया है प्रिती भोजन से पहले हमें एक बच्चे लोग को प्लास्टिक बेन और सवस्था अभ्यान के लिए कार्यक्रम रखा उन्होंने कई बच्चे लोग ने वहाँ पे प्लास्टिक के उपर कई सारे कार्यक्रम बताये और वहाँ पे 1100 बच्चे लोग वहाँ पे बोजन किया और हम भी साथ में रहे, हमारे पदातीकरी सब साथ में रहे और कारिय करता सब आये थे बोजन किया जाएगा तो यह बच्चे लोग बच्ची है काफी अच्छा तरह गाना भी तीन चार बच्ची लोग ने रिख्चा अच्छा गाना गाया यह प्लास्टिक की उपर क्या आप सोचते रह जाऊँगे मुझे बहुत पसंद आया और अच्छा उन लोग ने जो बच्ची लोग्षे और हम घर से निकले तो थेली जो प्लास्टिक की कपड़ा की थेली लेके निकले और यही कारेक्रम में उन लोग ने काफ़ी सारा यह दिया है हमारे साथ हमारे पदादीगर जो आये थे सभी पदादीगरी उप्रमुक महामंत्री मंत्री एक्स प्रेसिडन बीजेपी यह सभी लोग आये के वहाँ पर और वहाँ हमारा स्वागत भी बच्चे लोग ने अच्छी तर रखिया हमें खुसी हुई और दूसरी बात एक वहाँ पर टीचर्स लोग जो टीचर्स लोग है उन्होंने काफ़ी सहयोग किया और अच एक कार्यक्रम सफल बनाने में टीचर्स लोग का बहुत सारा सहयोग रहा तो ऐसा कार्यक्रम हर जगे होना चाहिए